Basic to advance full computer course में आपका स्वागत है। आज की कंप्यूटर क्लास में हम सीखेंगे how to create a folder without icon and name, अर्थात बिना नाम और आइकॉन का folder कैसे बनाएं। तो आइए आपको बतलाते हैं कि बिना नाम और आइकॉन का folder हम कंप्यूटर में कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरे कंप्यूटर में पहले से ही बहुत सारे folder बने हुए हैं। अब मान लीजिए कि इनमें से यह जो folder आपको दिखाई दे रहा है कार्टून, मैं चाहता हूं कि इसका नाम कार्टून जो है यहाँ से हटा दिया जाए। ये folder तो रहेगा लेकिन इस folder का कोई नाम नहीं रहेगा, अर्थात बिना नाम का folder मैं बनाना चाहता हूँ। तो बिना नाम का folder बनाने के लिए आपको क्या करना है, देखिए बिना नाम का folder बनाने के लिए सबसे पहले folder के ऊपर आप क्लिक करिए और अपने कीबोर्ड से प्रेस करिए F2। जैसे ही आप F2 press करते हैं ये रीनेम होने को तैयार हो जाता है। अब अपने कीबोर्ड से आप प्रेस करिए अल्टरनेट बटन को और अपने कीबोर्ड से आपको टाइप करना है 0160। इस नंबर को टाइप करने के बाद आप अल्टरनेट बटन को छोड़ दीजिए। जैसे ही आप अल्टरनेट बटन को छोड़ते हैं आप यहाँ देख सकते हैं कि इसका नाम ब्लैंक हो गया है। अब आपको अपने कीबोर्ड से इंटर दबाना है। जैसे ही आप इंटर दबाते हैं आप देख सकते हैं कि बिना नाम का folder यहाँ बनकर रेडी हो चुका है। folder तो है दोस्तों, लेकिन इसका यहाँ कोई भी नाम नहीं है। तो इस तरह से हम बिना नाम का folder बना सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि बिना नाम का folder हम कैसे बनाते हैं। अब जो है मैं चाहता हूं कि नाम तो रहेगा, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं एक folder है, इसका नाम मैंने वीडियोस लिख रखा है। अब मैं चाहता हूं कि नाम रहेगा लेकिन ये जो folder का आइकॉन आपको दिखाई दे रहा है ये आइकॉन नहीं रहेगा। तो चलिए ऐसा करके आपको दिखाते हैं कि कैसे हम कंप्यूटर में बिना आइकॉन का एक folder बना सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले आपको folder के ऊपर राइट क्लिक करना है। जैसे आप folder के ऊपर राइट क्लिक करते हैं नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है शो मोर का। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप शो मोर ऑप्शन पर क्लिक करते हैं एक विंडो आपके सामने और खुल जाता है। इस विंडो में नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है प्रॉपर्टीज का। आपको इस प्रॉपर्टीज के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रॉपर्टीज पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक विंडो और आ जाता है।
यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलता है कस्टमाइज का, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कस्टमाइज पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये विंडो आता है। यहाँ नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है चेंज आइकॉन का। इस चेंज आइकॉन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप चेंज आइकॉन पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक विंडो और आ जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि कई तरह के आइकॉन्स दिए हुए हैं। यहाँ नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ नीचे आप देख सकते हैं आपको मिलता है हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार। आपको इस बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसको क्लिक करते हैं ऊपर देख सकते हैं कि और भी आइकॉन्स आने लगते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको कुछ खाली जगह दिखाई दे रहे हैं। वास्तव में यह खाली जगह नहीं है, यह भी एक तरह का आइकॉन है। आपको क्या करना है कि अगर आप चाहते हैं कि आपके folder का कोई आइकॉन न रहे तो इनमें से किसी भी एक खाली जगह पर क्लिक करना है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ क्लिक किया, देखिए यह सिलेक्ट हो गया। इसी तरह से यहाँ क्लिक करने से यह सिलेक्ट हो जा रहा है। तो किसी भी एक खाली जगह पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस ओके बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करते हैं यहाँ नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई का। आप अप्लाई पर क्लिक कर दीजिए। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है ओके का। इस ओके पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करिएगा आप यहाँ देखिएगा अभी जो ये folder है वीडियोस, देखिएगा नाम तो रहेगा लेकिन folder का आइकॉन गायब हो जाता है। तो चलिए मैं इस ओके पर क्लिक करता हूं। जैसे ही मैंने ओके पर क्लिक किया आप देख सकते हैं कि यहां से मेरा जो फोल्डर्स का आइकॉन है वो हाइड हो चुका है। अब जो है यहाँ पर कोई आइकॉन्स नहीं है, केवल मेरे folder का नाम आ रहा है। तो दोस्तों इस तरह से हम बिना आइकॉन का folder बना सकते हैं। आज की कंप्यूटर क्लास में हमने सीखा how to create a folder without icon and name, अर्थात बिना नाम और आइकॉन का folder कैसे बनाते हैं। दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे एक अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।